नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। UPTET 2021 के लिए टॉपिक वाइज हम आपको प्रश्नों की प्रैक्टिस भी करा रहे हैं, टॉपिक वाइज वीडियो भी करा रहे हैं। तो पर्यावरण जो है उसके कोर्स वाइज हमारा जो है टॉपिक चल रहे हैं सारे। तो आज हम देखेंगे भारत के अंतर्गत नदियां, पर्वत, पठार, वन, यातायात, महाद्वीप और महासागर। इस पर बेस्ड हमने पिछले वाले वीडियो में 50 प्रश्न देखे थे जो कि आपके सभी प्रीवियस ईयर बेस्ड थे। यदि नहीं देखा हो साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम इसी पर बेस्ड 30 प्रश्न देखेंगे जो कि प्रीवियस ईयर में नहीं आए हैं। ये सभी नए प्रश्न होंगे। उसके बाद आज ही के वीडियो में हम अगला वाला जो टॉपिक है हमारा प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश के संदर्भ में नदियां, पर्वत, पठार, वन, यातायात पर बेस्ड प्रश्न भी देखेंगे और साथ ही साथ कुछ टॉपिक वाइज चीजें भी देखेंगे। तो कुल आज के इस वीडियो में ये दो टॉपिक आपके जो है वो कवर होंगे। समय बिल्कुल भी नहीं है इसलिए हम पूरा फास्ट चल रहे हैं क्योंकि अन्य सब्जेक्ट को भी हमें ध्यान में रखना है। और चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, वे दो ग्रह जिनके उपग्रह जो है वो नहीं है, बताना है आपको कौन सा इनमें से सही होगा। पृथ्वी, बृहस्पति, बुध, शुक्र, बुध और शनि, शुक्र और मंगल। तो कौन से ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है? आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? बी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा, यानी कि बुध और शुक्र ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। बुध ग्रह से क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है, तो बुध ग्रह है। इसका आकार सभी ग्रहों से छोटा भी है। शुक्र ग्रह के संदर्भ में ये पूछा जाता है कि भोर का तारा किसे कहा जाता है, तो शुक्र ग्रह को कहा जाता है। और शुक्र ग्रह पृथ्वी से सबसे निकट ग्रह है। देखिए दो चीजें हैं यहाँ पर, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नजदीक है तो बुध है, कौन सा ग्रह पृथ्वी से सबसे नजदीक है तो शुक्र ग्रह। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, शनि, अरुण, वरुण, इस टाइप से क्रम जो है वो आपका चलता है। शुक्र ग्रह को ही पृथ्वी की भगिनी भी कहा जाता है, वो भी आप याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री जो है वो कौन थे? Yuri Gagarin, Alan Shepard, S Titov या फिर जॉन यंग। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला अंतरिक्ष यात्री जो है वो कौन था? आंसर की बात करते हैं तो यूरी गागरिन आपका बिल्कुल सही होगा। यान का नाम था वॉस्टॉक वन नामक अंतरिक्ष यान था। समय था 1961 का, तारीख थी 12 अप्रैल की। तो 12 अप्रैल 1961 को वॉस्टॉक वन नामक अंतरिक्ष यान के द्वारा मानव ने अपनी पहली अंतरिक्ष यात्रा प्रारंभ की थी और यूरी गागरिन बने थे पहले अंतरिक्ष यात्री। और पूर्व सोवियत संघ जो है उसके थे यूरी गागरिन। इन्होंने पृथ्वी का एक परि-, परिभ्रमण जो है वो किया था इसी समय में 12 अप्रैल 1961 को। तीसरा प्रश्न, सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह जो है वो कौन सा है? नेपच्यून है, जुपिटर है, मार्स है या फिर सैटर्न है, जो सबसे दूरी पर होगा।
वही सबसे ठंडा ग्रह होगा। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। दूरी पर होने का ठंडे का सेंस ये है क्योंकि सूर्य की रोशनी वहां तक, सूर्य की जो किरणें हैं, सूर्य की जो उष्मा है वो वहां तक नहीं पहुंच पाती है। तो आंसर की बात करते हैं तो नेपच्यून आपका जो है वो सही होगा। हिंदी में कहते हैं इसको वरुण ग्रह, तो वरुण को ही नेपच्यून कहते हैं। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि हिंदी के नाम नहीं आते हैं, इंग्लिश के ही नाम इंग्लिश के ट्रांसलेशन में भी रहते हैं और हिंदी में भी। जैसे यहाँ पर ग्रहों के नाम इंग्लिश में, सेम ऐसे ही आपको जो वायुमंडल की परतें हैं, क्षोभ मंडल, आयन मंडल, उनके भी नाम इंग्लिश में आते हैं। वो भी मैंने आपको बता दिया है क्लासेस में कि उनके भी नाम आपको पता होना चाहिए, उनको याद करने की ट्रिक भी। और इसके चारों ओर एक गैस विद्यमान रहती है और वो है आपकी मीथेन। तो मीथेन का अति शीतल आवरण भी पाया जाता है, वो भी आप याद रख सकते हैं। आपका ऑप्शन ए वाला सही होगा। अगला है चौथा प्रश्न कि सूर्य में न्यूक्लियर ईंधन होता है, हीलियम, हाइड्रोजन, यूरेनियम, अल्फा कण। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। सूर्य में न्यूक्लियर ईंधन होता है। आंसर की बात करते हैं तो सूर्य में न्यूक्लियर ईंधन में मुख्यतः हाइड्रोजन होता है आपका। हाइड्रोजन आपका सही होगा। कितने परसेंट होता है? तो 85% होता है। बी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। सूर्य समेत किसी भी तारों की रचना जो है किसके सदृश होती है? तो निहारिका सदृश होती है। और निहारिका में आपका अधिकांश भाग हाइड्रोजन और कुछ भाग हीलियम होता है। तो हाइड्रोजन का परसेंटेज ज्यादा होता है, कहीं कहीं 80% भी लिखा रहता है, कहीं कहीं ये 85% भी दिया होता है। पांचवा प्रश्न है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम जो है वो क्या है? बुध, शुक्र, मंगल, प्लूटो। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। मैंने अभी बताया भी कि पृथ्वी की भगिनी या फिर पृथ्वी का पृथ्वी की जुड़वा बहन के रूप में किसे जाना जाता है? तो आंसर की बात करते हैं तो शुक्र को जो है वो जाना जाता है। इन चारों ऑप्शन में देखिए हिंदी में शुक्र लिखा हुआ है तो हिंदी का नाम हो जाएगा। ये आपका सबसे ज्यादा चमकीला ग्रह भी है, इसी को ही भोर का तारा भी कहते हैं, संध्या का तारा भी कहते हैं। और ये ग्रह पर दिन और रात का जो टेम्परेचर होता है वो लगभग एक समान होता है। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा यहाँ पर 90 से 95% तक होती है। वायुमंडलीय जो दबाव होता है वो पृथ्वी की तुलना में 100 गुना ज्यादा होता है। पृथ्वी के सबसे ज्यादा निकट स्थित ग्रह है, इस चीज को भी जरूर ध्यान रखिएगा। और ये जो ग्रह है इसका कोई भी उपग्रह जो है वो नहीं है। इस टाइप से आप सारी चीजों को याद रख सकते हैं। और पृथ्वी की जुड़वा बहन भी शुक्र को कहा जाता है। छठा प्रश्न कह रहा है ध्रुव तारा कहा जाता है उत्तरी तारे को, दक्षिणी तारे को, पूर्वी तारे को या फिर पश्चिमी तारे को। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ऑप्शन एबीसीडी में से आंसर की बात करते हैं तो उत्तरी तारा आपका सही हो जाएगा। हमेशा उत्तर दिशा में चमकता है और उत्तरी ध्रुव के ठीक ऊपर स्थित होने के कारण एक ही दिशा में हमेशा आपको दिखाई भी देता है, इसको हम कहते हैं ध्रुव तारा। अच्छा, ध्रुव तारा जो है किस तारा समूह का भाग है? तो मत्स्य तारा समूह का भाग है और उत्तरी तारे को ध्रुव तारा कहा जाता है। इस तरीके से अपोजिट करके भी प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तरी तारे को क्या कहते हैं, तो वो भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। मैंने बताया था कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है पूरे सौरमंडल में, तो बृहस्पति है। बृहस्पति का जो उपग्रह है वही पूरे सौरमंडल में सबसे बड़ा उपग्रह भी है। और बृहस्पति का उपग्रह है आपका, उसका नाम है गैनीमीड, जो कि आपका सबसे बड़ा उपग्रह है। यहाँ पर जो पूछा गया है वो पूछा गया टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है, तो आंसर की बात करते हैं, शनि का जो है ये उपग्रह है। और शनि का जो उपग्रह है ये अगर आकार में बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा जो है वो आपका, तो आपका जो शनि है वो ध्यान रखिएगा आकार में दूसरा जो है सबसे बड़ा ग्रह है, और जो टाइटन है ये आपका शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है। तो आपका बाकी मैंने बता दिया बुध और शुक्र ग्रह के कोई उपग्रह नहीं है, वो भी ध्यान रखिएगा। अगला है आपका सूर्य से निकटतम ग्रह जो है वो कौन सा है? मंगल, बृहस्पति, शुक्र या बुध, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं। अभी मैंने बताया कि बुध जो है आपका सौरमंडल जो है उसमें सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में अगर आप स्थिति के क्रम में देखेंगे तो बुध सबसे पहले आता है, यही आपका सही हो जाएगा। नवा प्रश्न है, दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर, 22 दिसंबर, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन जो है वो कौन सा होता है? आंसर की बात करते हैं तो 22 दिसंबर आपका जो है वो सही हो जाएगा। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, क्योंकि इसी जो तिथि है उसको सूर्य का प्रकाश मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है और ये जो घटना होती है वो कहलाती है आपकी मकर संक्रांति की घटना। दसवां प्रश्न है कि भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो है वो क्या है? तापमान, आर्द्रता, पवन या वृष्टि। ये प्रश्न आपका प्रीवियस ईयर में भी आया था, मैंने आपको क्लियर बताया था कि जो वृष्टि है, वर्षा है, ये सबसे ज्यादा प्रभावित करती है, क्योंकि भारत उष्ण और समशीतोष्ण दो कटिबंध में आता है, तो वर्षा सबसे ज्यादा प्रभावित करती है। अगला है आपका टूटता हुआ तारा यानी कि उल्का जो है वो है एक समान गति से चलने वाला तारा, एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है, एक तारा जिसके एक सिरे पर पूंछ होती है या उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। तो आपका टूटता हुआ तारा या उल्का जो है वो क्या होता है? आंसर की बात करते हैं तो टूटता हुआ तारा एक प्रकार का पिंड होता है, जो कि यहाँ पर ऑप्शन डी वाला दे रखा है कि उल्काभ जो कि पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है, ये आपका जो है वो सही हो जाएगा। वायु में घर्षण होता है ना, वायुमंडल जो होता है उसमें घर्षण होता है, इसके कारण आप देखते हैं कभी कभार टूटता हुआ तारा या पिंड या उल्काभ की बात करें तो वो चमकता हुआ दिखाई देता है। चमकता इसलिए है क्योंकि जो वायुमंडल है उससे घर्षण होता है। अगला बारह प्रश्न, दिन और रात होने का प्रमुख कारण क्या है? सूर्य का अपनी धुरी पर घूमना, चंद्रमा का अपनी धुरी पर घूमना, पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना या फिर सभी। तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो पृथ्वी जो अपनी धुरी पर घूमती है उसके कारण होता है दिन और रात, तो यही आपका जो है वो सही हो जाएगा। और एकमात्र कारण क्या होता है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री जो है वो झुका होना, और इस पॉइंट को भी आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं प्रश्न तेरह की चंद्र ग्रहण होता है जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है, चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच होता है, सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच होता है, या पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा सीधी रेखा से होते हैं, सीधी रेखा में होते हैं। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो आप कहेंगे चंद्र ग्रहण की घटना तब होती है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है। कुछ इस तरीके से समझिए कि सूर्य ये आपका है और सूर्य और चंद्रमा के बीच, जो चंद्रमा हम छोटा सा दर्शाते हैं और पृथ्वी को थोड़ा सा बड़ा सा दर्शाते हैं, ये क्या है? चंद्र ग्रहण है। जब सूर्य की किरणें आपकी आएंगी तो जब पृथ्वी पर पड़ेंगी तो पृथ्वी पर पड़ने के कारण जो इसके पीछे अगर चंद्रमा आ रहा है तो इतना जो हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, ये आपका क्या हो जाएगा? चंद्रमा पर अंधेरा हो जाएगा। और जब चंद्रमा अंधेरा हो गया, चंद्रमा पर ग्रहण लग गया, तो मतलब चंद्र ग्रहण। ऐसे याद किया जाता है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ रही है, तो कौन सी घटना हो गई? तो आपकी चंद्र ग्रहण हो गई, जो कि आपको पहले ही ऑप्शन में दे रखा है, पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है। अगला, इनमें से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? आग्नेय चूना पत्थर, स्लेट या ग्रेफाइट। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आग्नेय चट्टान जो है इनका निर्माण होता है ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा के जमा होने से, तो इन चट्टानों में खनिज पदार्थों की अधिकता होती है। इस पॉइंट को आप ध्यान रख सकते हैं। कौन कौन से उदाहरण हैं? तो आपका ग्रेनाइट है इसका उदाहरण, बेसाल्ट है इसका उदाहरण, परमाटाइट है इसका उदाहरण। और यहाँ पर ऑप्शन में देखिए तो आग्नेय ही दे रखा है, तो बस आग्नेय ही आपका सही होगा। इसके अलावा अन्य ऑप्शन की भी बात करते हैं तो जो चूना पत्थर है वो आपका किस में आता है? तो ये अवसादी चट्टानों में आता है। और जो चूना पत्थर है वो आपका बदल जाता है संगमरमर में, तब वो आपकी चट्टान हो जाती है रूपांतरित चट्टान में। स्लेट आपका आता है रूपांतरित चट्टान में, और ये जो है वो बदलता कौन है? तो चिकनी मिट्टी जो है आपकी बदलती है। ग्रेफाइट जो है ये आपका किस में आता है? तो ये भी आपका रूपांतरित चट्टानों में आता है, और ये आपका शायद बिटुमिनस कोयला जो है वो बदलता है। बाकी जो है आपके जो प्राथमिक शैल है, आग्नेय चट्टान है, उसके एग्जाम्पल में आपका बेसाल्ट भी पूछा जाता है, ग्रेनाइट पूछा जाता है। ग्रेनाइट और ग्रेफाइट में हमेशा अंतर ध्यान रखिएगा। ग्रेनाइट जब पूछा जाए तब आग्नेय है। ग्रेनाइट क्या होता है? ग्रेनाइट का शायद पत्थर होता है, आप देखते हैं लोग घरों में अपना फर्श में बिछाते हैं, और जब आप फर्श में बिछाए ले रहे हैं तो आग लग जाती है, दूसरों दूसरे लोग देख के जल जाते हैं। तो आग्नेय से आग्नेय से आप किसको याद रख सकते हैं? ग्रेनाइट याद रख सकते हैं। ग्रेनाइट के पत्थर आपने फर्श में लगवा ले, उसको जोड़कर याद रख सकते हैं। और ग्रेफाइट जो बचा हुआ है वो आपका किसमें है? रूपांतरित में है। और ग्रेफाइट अगर होता कहाँ है तो आप देखते हैं पेंसिल की जो निप है शायद उसमें भी होता है। तो वो क्या है? वो एक रूपांतरित रूप है। ऐसा तो है नहीं कि आपको पेंसिल की निब जमीन में दबी मिल गई और आपने यूज कर लिया, तो वो किसी ना किसी का रूपांतरण होकर तब आप उसे पेंसिल में यूज कर रहे हैं। तो उस चीज से जोड़कर याद रख सकते हैं कि ग्रेफाइट आपका एक रूपांतरित रूप है। और आपका ग्रेबो जो है वो भी आग्नेय में आता है, बिटुमिनस कोयला जो है वो आपका आग्नेय में आता है। तो कुछ ऐसे हैं जो याद रख सकते हैं। और आग्नेय चट्टान के भी टाइप्स होते हैं, अंतर्भेदी और बहिर्भेदी। अंतर्भेदी होता है जब बड़े दाने वाले सैल होते हैं, बहिर्भेदी में महीन दाने वाले सैल होते हैं। अगला प्रश्न पंद्रह है कि पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहा जाता है? बेसाल्ट कहते हैं, लैकोलिथ कहते हैं, लावा कहते हैं, मैग्मा कहते हैं। बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो उसे हम मैग्मा कहते हैं। पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहते हैं? मैग्मा कहते हैं। और जब वो बाहर निकल आता है तो उसे हम लावा कहते हैं। यही डिफरेंस होता है मैग्मा और लावा में। अगला है सोलह प्रश्न की पृथ्वी की पपड़ी में मुख्य रूप से डैश शामिल होते हैं, बॉक्साइट, मैग्नीज, सिलिका, आयरन। बताइए पृथ्वी की पपड़ी में मुख्य रूप से क्या होता है? आंसर की बात करते हैं तो उसमें सिलिका होता है, सी वाला ऑप्शन सही होगा। सियाल परत का नाम आपने सुना होगा, सियाल में एस आई और ए एल आता है, एस आई मतलब सिलिका, ए एल मतलब एल्यूमिनियम। और पपड़ी की बात की जा रही तो सबसे ऊपर की परत होगी, तो उससे आप जोड़ सकते हैं कि सियाल सबसे ऊपर की परत की बात की जा रही है। सियाल, सीमा और निफे, तीन परत होती हैं, सियाल सबसे ऊपर की, सीमा उसके नीचे की, निफे सबसे नीचे की। तो उस तरीके से आप नाम से जोड़कर इसे याद रख सकते हैं कि सिलिका आपका जो है पपड़ी में मुख्य रूप से पाया जाता है। सत्रह प्रश्न, इनमें से कौन सा आग्नेय शैल जो है वो नहीं है? डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट या ग्रैबो। देखिए फिर से क्वेश्चन आया आग्नेय शैल से, अभी मैंने सारे एग्जाम्पल बताए, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा, डोलोमाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट या फिर ग्रैबो। तो मैंने बताया अभी कि ग्रैबो आपकी आग्नेय चट्टान है, तो ये तो आपका होगा। ग्रेनाइट आपकी है, क्योंकि ग्रेनाइट अगर पत्थर आप लगा लेते हैं तो आग, आग्नेय लोग जल जाते हैं आपसे, फर्श पे अगर आप लगवा लेते हैं तो ये भी आपका आग्नेय शैल है। बेसाल्ट में वर्ड देखिए क्या पकड़िए, क्या है, बेस वर्ड है। तो जो ग्रेनाइट आप लगवाते हैं वो कहाँ लगवाते हैं, तो बेस में ही लगवाते हैं, जमीन में ही लगवाते हैं। तो इस प्रकार से बेसाल्ट को भी ग्रेनाइट से जोड़ सकते हैं कि बेसाल्ट भी आपकी जो है वो आग्नेय चट्टान का ही उदाहरण है। तो आपको जब भी ग्रेनाइट दिमाग में आए तो तुरंत ये भी जोड़ लीजिएगा कि बेसाल्ट की जो आप ग्रेनाइट की चट्टानें लगवा रहे हैं, ग्रेनाइट अपने फर्श में बिछवा रहे हैं, वो कहाँ बिछवा रहे हैं, बेस में बिछवा रहे हैं, जमीन में बिछवा रहे हैं। तो ग्रेनाइट और बेसाल्ट दोनों ही आग्नेय शैल हैं। पर यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया था कौन सा नहीं है, तो डोलोमाइट आपका नहीं है, डोलोमाइट आग्नेय चट्टान में नहीं आती है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर आपका ए वाला हो जाएगा, यही आपका जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। अठारह प्रश्न आपका है कि संगमरमर किसकी एक कायांतरित चट्टान है, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। अभी मैंने आपको बताया भी था, सैंडस्टोन, चूने का पत्थर, ग्रेनाइट या फिर मिट्टी। तो संगमरमर जो है आपका चूना पत्थर का जो है वो रूप होता है, तो आंसर आपका बी वाला सही हो जाएगा। संगमरमर एक कायांतरित चट्टान है, इसको भी आपको मैंने बता दिया। उन्नीस प्रश्न, मैग्मा के ठंडे होकर घनीभूत हो जाने पर किस प्रकार के शैलों का निर्माण होता है, किस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है, ये आपको बताना है। वीडियो पसंद आ रहा हो तो धुआंधार लाइक भी करते रहिएगा, आपके लिए इसी प्रकार हम आगे भी मेहनत करते रहें और लोग साथ शेयर भी करते रहिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। तो लाइक और शेयर करते रहिएगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका आग्नेय शैल यहाँ पर सही होगा, मैग्मा के ठंडा होकर, घनीभूत होकर किस प्रकार की चट्टानें बनती हैं? तो आपकी आग्नेय चट्टान बनती हैं। कई बार मैंने डेफिनेशन आग्नेय चट्टान की आपको बताई है। आग्नेय चट्टान का निर्माण क्रस्ट के नीचे उपस्थित जो तप्त और तरल मैग्मा होता है उसके ठंडा होने से जो है वो होता है। अगला प्रश्न 20 कह रहा है कि ग्रेनाइट किस प्रकार की जो है वो सैल है। ग्रेनाइट बहुत पूछी जाती है तो इसीलिए मैंने उसको ट्रिक से आपका जोड़ दिया। तो बताइए कायांतरित है, अवसादी है, आग्नेय है या हैलाइट है? तो अभी मैंने बताया कि ग्रेनाइट के अगर आप फर्श लगवाएंगे तो लोग आग लग जाएगी, लोगों के जल जाएंगे। आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। इनमें से कौन सी अवसादी सैल है? सैल, ग्रेनाइट, स्लेट या संगमरमर। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा? सैल, ग्रेनाइट, स्लेट या संगमरमर। आंसर की बात करते हैं तो इसमें से अवसादी सैल का उदाहरण है आपका। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से तो आपका शैल जो है वो सही होगा, अवसादी शैल में। बाकी क्योंकि ग्रेनाइट भी आपका मैंने बताया प्राथमिक शैल मतलब यानी कि जो आग्नेय शैल है उसमें आ जाता है, स्लेट आपका रूपांतरित में आ जाता है, संगमरमर भी आपका आ जाता है। अगला प्रश्न 22 है कि भारत की स्थिति जो है वो है, बताना है आपको कहाँ है, अक्षांश और देशांतर के आधार पर दे रखी है। तो बताइए कौन सा इन चारों ऑप्शन में से सही होगा, भारत की स्थिति जो है वो कौन सी है। तो डायरेक्ट बात करते हैं आंसर की, तो अक्षांश की बात करें तो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से लेकर के 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर तक, और देशांतर की अगर बात करें तो 68 डिग्री, डिग्री 7 मिनट पूर्वी से लेकर के 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी के बीच में जो है आपका हो जाएगा। ये है भारत की स्थिति। 23 प्रश्न है, निम्नलिखित देशांतर में से कौन सा भारत की प्रमाणिक माध्यान्ह रेखा कहलाती है? 87 डिग्री 30 मिनट पूर्वी या 85 डिग्री 30 मिनट पूर्वी या फिर 24 डिग्री 30 मिनट पूर्वी या फिर 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन डी वाला यानी कि 22 डिग्री 30 मिनट पूर्वी आपका बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर डी वाला, जिसको हम साढ़े बयासी डिग्री भी कह सकते हैं। साढ़े बयासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरती है और इसको हम मानक समय के नाम से भी जानते हैं। ये समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है। अगर ग्रीनविच में दोपहर के 12 बज रहे हो तो भारत में कितना बज रहा होगा? साढ़े पाँच बज रहा होगा। अगला है भारतीय प्रमाणिक समय आईएसटी और ग्रीनविच माध्य समय यानी कि जीएमटी, इसमें अंतर पाया जाता है। कितने घंटे का अभी मैंने बताया, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो साढ़े पाँच घंटे का अंतर पाया जाता है, यही आपका बिल्कुल सही होगा। 25 प्रश्न आपका है कि भारत में, भारत में जो है आपका सबसे पहले निम्नलिखित में से किस राज्य में सूरज जो है वो दिखाई देता है? मिजोरम, असम, अरुणाचल प्रदेश या फिर नागालैंड। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा।
आंसर की बात करते हैं, अरुणाचल प्रदेश आपका बिल्कुल सही होगा। भारतीय राज्य के रूप में इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1987 को। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी अगर आपकी बात करें तो ईटानगर है। 2011 की जनगणना में अब कौन से नंबर पे आता है? तो 27वां राज्य आता है। 26 प्रश्न है, भारत का सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु कौन सा है? कन्याकुमारी है, रामेश्वरम है, इंदिरा पॉइंट है या पॉइंट काली मर है? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो इंदिरा पॉइंट आपका बिल्कुल सही होगा, जो कि आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो है वो स्थित है। ये जो है वो भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। कन्याकुमारी आपका कहाँ स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। प्रमुख धार्मिक और पर्यटक नगरी के रूप में जाना जाता है। मीनाक्षी मंदिर अगर आपसे पूछा जाए तो तमिलनाडु में ही है आपका। और रामेश्वरम जो है, ये जो है बी वाला ऑप्शन जो है रामेश्वरम, ये भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है और श्रीलंका के बीच स्थित प्रमुख द्वीप है। ये हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल के रूप में भी जाना जाता है, जहां भगवान राम के द्वारा स्थापित शिव मंदिर है। 27 प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? रोहतक, अवंती, उज्जैन या कुरुक्षेत्र? बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो उज्जैन आपका बिल्कुल सही होगा। मध्य प्रदेश के उज्जैन में जो है मुख्य मध्याह्न रेखा और कर्क रेखा एक दूसरे को काटती हैं और प्राचीन काल में ही उज्जैन को समय की गणना के लिए केंद्रीय संदर्भ बिंदु के रूप में जाना जाता था, इसीलिए उज्जैन को कहा जाता है भारत का ग्रीनविच। ध्यान रखिएगा, अच्छा प्रश्न है। 28 प्रश्न है, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारण किया जाता है किस रेखा के द्वारा? डूरंड रेखा, मैकमोहन रेखा, मैग्नीनॉट रेखा या रेडक्लिफ रेखा? तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं आपका, तो भारत और पाकिस्तान की जब बात होगी तो आप कहेंगे तो डी वाला आपका ऑप्शन रेडक्लिफ जो है आपका सही होगा। भारत और पाकिस्तान के बीच 15 जून 1947 को सर सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा जो है वो की गई थी, यही आपका सही होगा। मैकमोहन रेखा जो है ये चीन और भारत के बीच मैकमोहन द्वारा अंकित की गई थी, यही आपका सही होगा। मैग्नीनॉट रेखा जो है फ्रांस और जर्मनी के बीच खींची गई थी, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। और डूरंड रेखा जो है भारत और अफगानिस्तान के बीच डूरंड के द्वारा सन 1896 को जो है स्थापित की गई थी, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। 29 प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश? तो बताइए कौन सा राज्य है जो सबसे ज्यादा सीमाओं को छूता है? आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आपका यूपी जो है, उत्तर प्रदेश जो है वो सही होगा। उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती राज्य में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, ऐसे अलग-अलग बहुत से आते हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। 30 प्रश्न आपका है, सेकंड लास्ट प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य जो है वो कौन सा है? दमन दीव है, पुदुचेरी है, दिल्ली है या चंडीगढ़ है? बताइए कौन सा सही होगा। तो भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र है आपका दिल्ली, सी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। क्षेत्रफल है इसका 1483 जो है।
वर्ग किलोमीटर। और केंद्र प्रशासित जो क्षेत्र हैं, प्रदेश हैं, उनका जो क्षेत्रफल है, दिल्ली का चौदह सौ तिरासी है, पुदुचेरी जो है इसका फोर सेवेंटी नाइन वर्ग किलोमीटर है, चंडीगढ़ का आपका एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है और जो दमन दीव पहला ऑप्शन दिया है उसका एक सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। अगला और लास्ट प्रश्न है आपका इस चैप्टर का, क्योंकि एक और हमने कहा है इसी में हम ऐड करके क्वेश्चन कराएंगे उत्तर प्रदेश के संदर्भ में, वो इसके बाद देखेंगे। तो चेरापूंजी जो है वो स्थित है असम, मणिपुर, मेघालय या मिजोरम, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। तो चेरापूंजी आपका आंसर की बात करते हैं, मेघालय में स्थित है, यहाँ लगभग एक हज़ार एक सौ अड़तीस सेंटीमीटर वर्षा होती है। और मासिन राम जो है उससे पहले पेरा चेरापूंजी में विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान जो है वो हुआ करता था। अब ये स्थान किसको प्राप्त हो गया है? तो मासिन राम को प्राप्त हो गया है। अब बात करते हैं पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की, फिर इस पर बेस्ड हमने बताया था आपको बाईस तेईस प्रश्न है वो देखेंगे और लास्ट में क्वेश्चन हम आपसे पूछेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश की नदियों के संदर्भ में। तो सबसे पहले गंगा नदी है, उद्गम स्थल इसका कहाँ पर है? तो गंगोत्री है उत्तराखंड। मिलन कहाँ है? तो बंगाल की खाड़ी में जाकर ये मिलती है। लंबाई इसकी दो हज़ार नौ सौ चौरानवे जो है वो किलोमीटर यहाँ पर लिखी है, पर अधिकतर जगह पच्चीस पच्चीस करके भी दे रखा होता है। यमुना नदी जो है आपकी यमुनोत्री से निकलती है उत्तराखंड में, और मिलन कहाँ है? गंगा में है। घाघरा जो है आपकी मापचा चुंगो जो है स्थल है जहां से निकलती है नेपाल तिब्बत में, और मिलन इसका जो है वो गंगा में है। चंबल नदी की बात करें तो जनापाव पहाड़ी मध्य प्रदेश निकलती है और यमुना जो है उसमें मिलती है। सोन जो है आपकी अमरकंटक से निकलती है मध्य प्रदेश और गंगा में मिलती है। राप्ती नदी जो है लघु हिमालय नेपाल से निकलती है और कहाँ मिलती है? घाघरा में मिलती है। रामगंगा नदी लघु हिमालय नेपाल से निकलती है और गंगा में मिलती है। बेतवा जो है आपकी विंध्य पर्वत जो है मध्य प्रदेश से निकलती है, यमुना में मिलती है। और सिंध जो है आपकी नैनवास टोक राजस्थान यमुना में मिलती है। केन जो है कैमूर की पहाड़ी से निकलती है और यमुना में मिलती है। और टोन्स आपकी कैमूर की ही पहाड़ी से निकलती है, गंगा में मिलती है। और लास्ट आपकी है शारदा जो कि मिलान हिमनद से निकलती है और कहाँ? घाघरा जो है कुमाऊं उत्तराखंड जो है उसमें मिलती है। तो ये हो गई कुछ नदियां। अब कुछ छोटे छोटे पॉइंट जिन पर क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का वो जो जिला है उसका नाम है सोनभद्र। ये ध्यान रखिएगा, जो पहला वाला चैप्टर था सिलेबस में हम आपको दिखा देते हैं, जो ये वाला था भारत वाला, ये चैप्टर पर बेस्ड हमने प्रीवियस ईयर पहले देखे थे और आज तीस प्रश्न देख लिए। अब हम देख रहे हैं हमारा प्रदेश नदियां पर्वत पठार, यानी कि यूपी लेवल पर, तो उसी में ही है सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है सोनभद्र। न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो संत रविदास नगर है आपका, जहां पर सबसे कम क्षेत्र है इसका वन क्षेत्र का। अगला है राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है। टाइगर रिजर्व जो है उसके लिए आपका दुधवा और पीलीभीत दोनों ही फेमस है। प्राणी उद्यान जो है आपका लखनऊ और कानपुर में है। राज्य का पहला पक्षी विहार कौन सा है? तो नवाबगंज पक्षी विहार है आपका। अगला है राज्य का सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है? तो उसका नाम है लाख बहोसी पक्षी विहार।
विहार। अगला है राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार, तो यह है पटना पक्षी विहार। भारत का भारत का नहीं, राज्य का जो है प्रथम वन्यजीव विहार कौन सा है? तो चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार जो है आपका है। अगला है राज्य का सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है? तो हस्तिनापुर वन्यजीव विहार जो है आपका है। हाथियों के संरक्षण के लिए केंद्र द्वारा प्रायोजित प्रोजेक्ट जो एलिफेंट है वो कब शुरू हुआ था? तो 1992 ईस्वी में जो है वो शुरू किया गया था। एलिफेंट रिजर्व स्थापित करने की जो योजना है वो कहाँ कहाँ हुई? तो सहारनपुर और बिजनौर जो है उसमें हुई। तो ये हो गए हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब हम थोड़े से बात करते हैं वन्यजीव विहार की। तो चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार आपका कहाँ है, किस जिले में है से है? तो चंदौली में है। स्थापना वर्ष 1957 है, ये भी साथ में देखते चलिएगा। किशनपुर वन्यजीव विहार आपका कहाँ है? लखीमपुर खीरी में है। कतरनिया वन घाट वन्यजीव विहार बहराइच में है 1976। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार मेरठ, मुरादाबाद और मुजफ्फरनगर में है। सोहागी बरवा वन्यजीव आपका महाराजगंज में है। सुहेलवा वन्यजीव विहार जो है श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा में है। कछुआ वन्यजीव विहार वाराणसी में है। पीलीभीत टाइगर जीव विहार आपका पीलीभीत में है। रानीपुर वन्यजीव विहार बांदा में है। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में है। और राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार आगरा इटावा में और लास्ट आपका है कैमूर वन्यजीव विहार मिर्जापुर सोनभद्र में है। तो केवल इतनी चीज़ें थी जो इस टॉपिक से रिलेटेड थी, जहाँ अधिकतर आपके ईवीएस सेक्शन में पूछी जाती हैं, वो हुई हमारी समाप्त। अब देखते हैं इस पर बेस्ड हम क्वेश्चन। टोटल जो प्रश्न होंगे वो हमारे 22 होंगे और लास्ट में क्वेश्चन आप, आपसे भी पूछेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के कौन से शहर को भारत की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? बस्ती, मथुरा, वाराणसी या फिर बांदा? तो बताइए उत्तर प्रदेश के किस शहर को भारत की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? आंसर की बात करते हैं बस्ती, मथुरा, वाराणसी और बांदा में से, तो वाराणसी आपका बिल्कुल सही होगा। वाराणसी, बनारस या काशी, तीनों आपके ऑप्शन आए हैं तो तीनों ही आपके सही होंगे। वाराणसी जो है आपका यहाँ पर सही होगा। वाराणसी या बनारस का जो नाम है वो आपको पुराणों, रामायण, महाभारत ऐसे अनेक ग्रंथ है जिनमें देखने को मिलता है। तो वही एक आधार हो सकता है जो कि सांस्कृतिक राजधानी के रूप में आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, चार सिरों वाला शेर जिसको भारत सरकार राष्ट्रीय राज चिन्ह के रूप में अंगीकृत करती है, वो स्थित कहाँ पर है? आगरा, मथुरा, सारनाथ या फिर वृंदावन? बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो अशोक चिन्ह आपका भारत का राजकीय प्रतीक है। इसको सारनाथ में मिली जो अशोक लाट है उससे लिया गया है। मूल रूप से इसमें चार जो है वो शेर हैं और चारों दिशाओं की ओर मुख किए जो है ये खड़े हुए हैं। नीचे इसके आप देखते हैं तो एक गोल आधार होता है, सिक्का आपने देखा होगा उसमें भी बना रहता है। तो आंसर कौन सा होगा? तो सारनाथ जो है उसमें जो है ये स्थित है, यही आपका जो है वो सही होगा।
राष्ट्र के प्रतीक के रूप में से 26 जनवरी 1950 को भारत सरकार के द्वारा जो है वो अपनाया गया था। अगला देखते हैं आपका, इनमें से कौन से खनिज उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में पाए जाते हैं? बॉक्साइट, कांच बालू, चूना पत्थर। दूसरा ऑप्शन है कांच बालू संगमरमर डोलोमाइट, तीसरा है चूना पत्थर डोलोमाइट संगमरमर और चौथा है बॉक्साइट कांच बालू चूना पत्थर। बताइए कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो सी वाला सही होगा, चूना पत्थर, डोलोमाइट और संगमरमर। खनिज की दृष्टि से आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश में बहुत से अलग-अलग आपको खनिज देखने को मिलते हैं, पर यहाँ पर बात हो रही है मिर्जापुर की, तो मिर्जापुर जिले जो है उसके संदर्भ में आप याद रख सकते हैं। अगला देखते हैं आपका, निम्नलिखित में से कौन से बाघ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में जो है वो स्थित है? दुधवा, कान्हा, अमनगढ़, बांधवगढ़ या फिर पीलीभीत, बांदीपुर, रणथंभौर, राजाजी, या फिर अमनगढ़, बांधवगढ़, पीलीभीत, बांदीपुर, या फिर दुधवा, अमनगढ़, पीलीभीत। तो बताइए कौन सा बाघ अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? रणथंभौर तो आपका यूपी में है नहीं, ये ऐसे ही कट जाएगा, राजस्थान में पड़ता है। आंसर की बात करते हैं तो डी वाला आपका सही होगा, यानी कि दुधवा, अमनगढ़ और पीलीभीत, ये तीनों आपके यूपी में आते हैं। पीलीभीत टाइगर रिजर्व आपका उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले, लखीमपुर खीरी जिले और बहराइच जिले में जो है वो बना हुआ है। पीलीभीत के बारे में अगर पूछा जाए तो ध्यान रख सकते हैं। और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आपका उत्तर प्रदेश राज्य के लखीमपुर जो खीरी जिला है उसमें स्थित है। राष्ट्रीय उद्यान ये आपका बाघ संरक्षित क्षेत्र में भी जो है वो आता है। और आपका ये सभी यूपी से संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा। और बाघ अभ्यारण्य है, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पांच है, उत्तर प्रदेश राज्य में किस शहर डैश में या डैश शहर जो है किसमें पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए जो है वो प्रसिद्ध है? कौन सा शहर है जहां पर पीतल कर पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है? सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा या फिर लखनऊ। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो मुरादाबाद आपका जो है वो सही होगा। कलई किए गए जो पीतल के बर्तन है उसके लिए भी नगर बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ पर कुछ चीनी और कपड़े की मिलें भी हैं, कपास मिल, बुनाई, धातु कर्म, इलेक्ट्रोप्लेटिंग और भी बहुत चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है, परंतु पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प को जरूर ध्यान रखिएगा। अगला है उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प निम्नलिखित में से कौन सा है? ब्रह्म कमल है, कलिहारी अग्निशिखा है, या फिर रोडोडेंड्रॉन है, या फिर पलास है। तो बताइए राजकीय राजकीय पुष्प जो है वो कौन सा है उत्तर प्रदेश का? आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो पलास आपका जो है वो है श्रेष्ठ गुण वाली जो पत्तियां हैं वो धारण करने के कारण इसको कहा जाता है पलाश। इसकी पत्तियों में भोजन या प्रसाद लेना बहुत लाभदायक माना जाता है। इसके जो बीज होते हैं ना वो पेट के कीड़े दूर करने के लिए भी औषधि के रूप में भी यूज किए जाते हैं। इसका अंग्रेजी में नाम होता है flame of the forest, Hindi में नाम होता है पलाश। इसको टेसू भी कहा जाता है, इसको ढाक भी कहा जाता है और वैज्ञानिक नाम इसका है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। वैज्ञानिक नाम इसका क्या है? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। सातवां प्रश्न आपका है कि दुम पुख्त उत्तर प्रदेश में डैश की एक लोकप्रिय प्रक्रिया है। व्यंजन पकाने की विधि है, कपड़ा सिलाई से संबंधित है, बीज बोने से संबंधित है या लकड़ी पर नक्काशी से संबंधित है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो ए वाला आपका ऑप्शन सही होगा, व्यंजन पकाने की जो है ये विधि है जिसे हम कहते हैं दुम पुख्त। व्यंजन पकाने की जो है ये विधि है। और ये जो दुम पुख्त लिखा है ये दम पुख्त होता है आपका। तो ये जो है आपका मांसाहारी जो व्यंजन होते हैं वो पकाए जाते हैं। तो आपका ऑप्शन ए वाला सही होगा। आठवां प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर है जिसको सिरेमिक सिटी के नाम से जाना जाता है? लखनऊ, मुरादाबाद, प्रयागराज या फिर खुर्जा। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। सिरेमिक सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? आंसर की बात करते हैं तो आपका जो खुर्जा है, बुलंदशहर जिला आपका लगता है, उत्तर प्रदेश का जो शहर है ये आपका खुर्जा शहर को सिरेमिक सिटी के नाम से जाना जाता है। और खुर्जा अपनी जो मिट्टी होती है, एक प्रकार के बर्तन बनाए जाते हैं, उसके लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। पॉटरी का काम यहाँ पर काम बड़े पैमाने पर होता है और, और यहाँ पर एक विशाल जैन मंदिर भी जो है वो स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा शहर डैश अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। बरेली, मेरठ, चुनार या फिरोजाबाद। तो आंसर की बात करते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से। तो अभी जो मैंने नाम बताया था खुर्जा, वो भी आपका फेमस है, रामपुर भी आपका फेमस है और आंसर जो होगा वो होगा चुनार, ये भी आपका जो है फेमस है। ये सभी तीनों नाम जो मैंने बताया चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए जाने जाते हैं और साथ ही साथ लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए भी जाने जाते हैं। तो चुनार आपका यहाँ पर जो है वो सही होगा। खुर्जा जो है वो सस्ते और टिकाऊ खाने के जो बर्तन है उसके लिए भी प्रसिद्ध है, इसीलिए मैंने कहा खुर्जा भी जरूर ध्यान रखिएगा। अगला है कि कौन उत्तर प्रदेश राज्य की पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानियां और गाथा गीत का नृत्य नाटक है? घूमर, कालबेलिया, स्वांग या फिर पुलिकली। कौन सा सही होगा? उत्तर प्रदेश राज्य की पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानियां और गाथा गीत का नृत्य नाटक है। आंसर की बात करते हैं तो स्वांग आपका जो है वो सही होगा। स्वांग आपका जो है पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानियां और गाथा गीत का नृत्य नाटक है। अगला है हरदौल कथा विशेष रूप से किसके लोकगीत हैं जो कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में फैले हुए हैं? मिर्जापुर, बुंदेलखंड, अवध या फिर ब्रिज।
आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन बुंदेलखंड जो है वो सही होगा। बुंदेलखंड में पुरानी परंपराओं और लोक कथाओं का अब भी महत्व है। तमाम ऐसे रीति रिवाज भी हैं जिन्होंने सामाजिक और धार्मिक मान्यताओं से भी जोड़कर जो है इसको बताया है। तो आपको केवल पॉइंट जोड़ना है, हरदौल कथा विशेष रूप से बुंदेलखंड के लोकगीत हैं। बारहवां प्रश्न आपका है कि कौन सा उत्तर प्रदेश और बिहार का बारिश के मौसम का एक लोकप्रिय मनोरंजन है? झूला, विरहा, स्वांग या रसिया? बताइए कौन सा सही होगा। अभी क्वेश्चन आया भी था आपका लोक नृत्य से संबंधित उत्तर प्रदेश के ऊपर, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये आया था ना कि उत्तर प्रदेश राज्य की पारंपरिक अर्ध ऐतिहासिक कहानी और गाथा गीत का नृत्य नाटक है स्वांग। और यही चीज यहाँ पर भी पूछी गई है कि वीर उत्तर प्रदेश और बिहार का बारिश के मौसम का एक लोकप्रिय मनोरंजन, तो बस आपका स्वांग ही यहाँ पर भी जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न है आपका, बड़ा इमामबाड़ा स्मारक कहाँ स्थित है? लखनऊ, वाराणसी, कानपुर या फिर इलाहाबाद? बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो जब मैं जब मैं रहता हूँ वहीं का है ये लखनऊ। इसी को हम भूल भुलैया भी कहते हैं। ये बनवाया किसने था? तो आसफ उद्दौला ने बनवाया था। आसफ उद्दौला कौन था? तो शुजाउद्दौला का बेटा था। ए वाला आपका सही होगा। चौदह प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राज्य में परीछा बांध किस नदी पर बना हुआ है? शारदा, चंबल, बेतवा, घाघरा। बताइए कौन सा सही होगा। परीछा बांध किस नदी पर बना हुआ है? आंसर की बात करते हैं तो बेतवा आपका जो है वो सही होगा। झांसी से 25 किलोमीटर की दूरी पर परीछा बांध बेतवा नदी पर जो है वो बना हुआ है। इसका निर्माण जो है बिजली उत्पादन के लिए परीछा थर्मल पावर प्लांट के द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, कीठम झील और सूर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस शहर के पास जो है वो स्थित है? झांसी, कानपुर, लखनऊ, आगरा। बताइए कीठम झील और सुर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस शहर के पास स्थित है? आंसर की बात करते हैं तो आगरा आपका जो है वो सही होगा। आगरा में सिकंदरा से 12 किलोमीटर की दूरी पर जो है ये स्थित है और इसी के समीप सुर सरोवर पक्षी विहार भी आपका स्थित है। अगला देखते हैं 16, अनुभवी सुपरस्टार अमिताभ बच्चन उत्तर प्रदेश के किस शहर में है? प्रयागराज, कानपुर, मेरठ या फिर आगरा? बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो अमिताभ सुपरस्टार अमिताभ बच्चन का जन्म हुआ था प्रयागराज में। प्रयागराज इलाहाबाद आपका जो है वो सही होगा। 1942 में हुआ था। इनके पिता का नाम था प्रसिद्ध साहित्यकार हरिवंश राय बच्चन। सत्रह प्रश्न है, प्रसिद्ध बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के किस शहर में जो है वो स्थित है? सारनाथ, वाराणसी, वृंदावन या फिर आगरा?
बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के किस शहर में जो है वो स्थित है? आंसर की बात करते हैं तो वृंदावन आपका सही हो जाएगा। वृंदावन, मथुरा फेमस ही आपका है बांके बिहारी जी के लिए, यही आपका जो है वो सही हो जाएगा। भगवान बुद्ध जो है इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था, उसे किस नाम से जानते हैं? धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जानते हैं। उस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश का जो सहारनपुर शहर है वो इनमें से किस कला और शिल्प के लिए विश्व प्रसिद्ध है? चूड़ियों को बनाने के संदर्भ में, इत्र और सुगंध के लिए, लकड़ी और नक्काशी के लिए या कालीन बनाने के लिए? तो बताइए कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन एबीसीडी में से आंसर की बात करते हैं तो सहारनपुर शहर आपका प्रसिद्ध है चूड़ियां बनाने के लिए। ए वाला आपका ऑप्शन जो है वो सही होगा। और नहीं, चूड़ियां और बनाना जो है आपका संबंधित होगा फिरोजाबाद से। चूड़ियां जो है बनाने के लिए उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध है आपका फिरोजाबाद। यहाँ पर सहारनपुर पूछा गया था, आपका पहला ऑप्शन नहीं सही होगा। सहारनपुर शहर आपका प्रसिद्ध है लकड़ी और नक्काशी के लिए, प्रसिद्ध जिला है आपका सहारनपुर। तो इत्र और सुगंध के लिए कौन सा है फेमस? तो आपका कन्नौज है। और कालीन के लिए कौन सा आपका है? तो आपका भदौही और मिर्जापुर। तो भदौही और मिर्जापुर से है, कमेंट में अवश्य बताइएगा। इस टाइप से आपका सभी आपको याद होने चाहिए। अगला उन्नीस प्रश्न आपका है, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान सी ए आर आई उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? आगरा, बरेली, यहाँ पर बेरली लिखा हुआ है, बरेली या फिर लखनऊ या फिर कानपुर। तो ऑप्शन एबीसीडी में से आंसर की बात करते हैं तो केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान आपका बरेली में जो है वो स्थित है। बरेली के पास आपका पड़ता है इज्जत नगर, उसमें जो है आपका स्थित है। और कुक्कुट विज्ञान से संबंधित विविध विषयों पर शोध भी यहाँ पर होता है, इस पॉइंट को भी आप याद रख सकते हैं। अगला है बीस प्रश्न आपका कि उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामासार स्थल के रूप में नामित किया गया है? रामसर यहाँ पर होगा, ये आगे मात्रा एक एक्स्ट्रा लगी है, तो बताइए पार्वती आरंगा, सूर सरोवर, सुरहा ताल या फिर ऊपरी गंगा नदी, बताइए कौन सा सही होगा। रामसर कन्वेंशन में से शामिल किया गया है आपका। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऊपरी गंगा नदी सही होगा। पर्यावरण जो वन और जलवायु मंत्रालय है उन्होंने उत्तर प्रदेश के वन विभाग से जो ग्रेटर नोएडा में आता है आपका धनौरी, उसको राम पर रामसर कन्वेंशन में जो है शामिल किया था। और वही जो है आपका ये जो स्रोत है वो आपका ऊपरी गंगा नदी वाला क्षेत्र है, वही पूछा गया था किसके रूप में नामित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं इक्कीस कि बैराइट और इडालुसाइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में जो है वो पाए जाते हैं। चार ऑप्शन है ललितपुर, इलाहाबाद, सोनभद्र या फिर मऊ। तो बताइए कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो आपका सोनभद्र जो है वो सही होगा। उत्तर प्रदेश में सोनभद्र जो है ये खनिज उत्पादन के मामले में संपन्न जिला है। और ये जो सब नाम लिखे ना, ये सब खनिजों के नाम हैं। चूना पत्थर भी है आपका, डोलोमाइट है, हीरा है, कोयला है, ये सभी उत्खनन जो है यहाँ से किया जाता है। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसा कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं। बाईस प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल है जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है? सरिस्का, अमनगढ़, जिम कार्बेट या फिर पन्ना। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से अभी तक ना जुड़े हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Balaji Study Adda सर्च करके भी टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश जो है उसमें बाघों के संरक्षण से संबंधित जो स्थल है उत्तर प्रदेश में वो है आपका अमनगढ़। और जो अमनगढ़ क्षेत्र है आपका ये बिजनौर जो है उसके अंतर्गत आता है, जो कि यूपी में आता है। 2012 में इसको शामिल किया भी गया था, किसके रूप में? टाइगर रिजर्व क्षेत्र के रूप में। तो बी वाला आपका अमनगढ़ जो है वो सही हो जाएगा। सभी प्रश्न हुए समाप्त। एक प्रश्न आपके लिए भी, जिसका आंसर आप वीडियो के मेन कमेंट में सभी लोग टाइप करके बताइएगा कि प्राचीन पुरुषों द्वारा चौक से बनाए गए जो चित्र हैं अथवा गहरे लाल रंग के चित्र हैं, उत्तर प्रदेश के किस जिले में अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं? ए ऑप्शन है मेरठ, बी ऑप्शन है मिर्जापुर, सी ऑप्शन है वाराणसी और डी ऑप्शन है बांदा। ऑप्शन चारों में से कौन सा सही होगा अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे। लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।